Good morning dear friends, welcome back to your beautiful सा चैनल। तो आज हम डिस्कस करेंगे, कल जो हमने कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज पढ़े थे उसके बेस पे जो है हम कुछ क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद जो है आगे देखेंगे और आज हम trigonometry का ख़ात्मा कर देंगे। तो कल हम शुरू करेंगे डिफ्रेंसिएशन और उसके बाद इंटीग्रेशन। तो आज जो है हमारा जो सबसे पहले क्वेश्चन है, find the value of sine 15 degree. ठीक है, sine 15 डिग्री की हमने वैल्यू निकालनी है और टेन ऑफ 75 डिग्री की। तो यहाँ पे हमने जो फॉर्मूला यूज़ करना है sine ए माइनस बी। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें पता है sine ऑफ 15 डिग्री को हम लिख सकते हैं sine of 45 minus 30 degree. ठीक है, अगर हम इसको जो है इन टर्म ऑफ थीटा लिखते, जैसे हम लिखते थे sine of, uh, 90 plus theta या 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर हम 90 15 डिग्री बनाना था ना हमने, तो यहाँ पे जो ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू जो है, मतलब अगर हम 90 में से जो वैल्यू हम माइनस कर देते, 90 में से 15 निकालो कितना रहता है, तो ये रहता है, अ, 5 और 9 में से 1 निकालेंगे, ये 10 में से 5 5, तो यहाँ 8 में से 1 निकालेंगे 75 बचता है। तो 70 sine ऑफ 75 की वैल्यू नहीं है हमारे पास, तो इसलिए हमने क्या किया, sine ऑफ 75 की ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यू जब नहीं है हमारे पास, वो हमें पता नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसको लिखते हैं sine of 45 minus 30। तो जब ये हमने लिखा इसको sine of 45 minus 30, अब जो जो है यहाँ पे जो है फॉर्मूला कौन सा यूज़ होगा, ये बन गया अब in the form of sine of A minus B. तो अब sine of A minus B का फॉर्मूला हमने कल जो पढ़ा था वो क्या है, sine of A cos of B minus cos of A sine of B. ये सारे फॉर्मूला आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद जब हम sine ए और बी, ए की वैल्यू है हमारे पास 45 और बी की वैल्यू है 30, तो लगा दिया हमने यहाँ पे sine of 45 degree cos of 30 degree B cos A, A है 45 और sine B that is sine of 30 degree. अब sine 45 की, 45 हमें पता है कितना, कितनी है वैल्यू इसकी, वन बाई रूट टू। वो हमें कहाँ से पता चलेगा, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज टेबल से, जो हमने ऑलरेडी लर्न किया हुआ है। Cos of 30, cos of 30 की वैल्यू क्या है, रूट थ्री बाई टू, वो हमने लगा ली, minus one by root two आ गई कॉस ऑफ 45 की, और sine ऑफ 30 की आ गई वन बाई टू। इन सब की वैल्यू हम जो है, अ, कैसे लिखते हैं, जिसके लिए मैंने आपको बताया था, आपने याद क्या रखना है, one one root three, two root two और टू, ये आ गई sine की value, sine 30, sine 45 one by root two और, अ, sine 60 root three by two. तो इसका क्रॉस आ जाएगा क्या, कॉस की वैल्यू, और फिर टेन की वैल्यू भी हम ऐसे ही निकालते हैं sine बाई कॉस, ठीक है। अब हम पहुंच गए यहाँ, तो यहाँ पे हमने देखा हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या है, टू रूट टू, तो ये डिनोमिनेटर हमने कॉमन निकाला यहाँ पे टू रूट टू लिखा और ऊपर क्या हमारे पास वैल्यू बचेगी रूट थ्री और माइनस वन है, क्योंकि ये बन जाएगा रूट थ्री वन ज़ार रूट थ्री और यहाँ पे वन ज़ार, तो ये बन जाएगा रूट थ्री माइनस वन, तो ये आ गया इसका आंसर। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास tan of seventy five degree, यहाँ पे जो फॉर्मूला लगेगा tan A plus tan B, ठीक है, क्योंकि अगर हम ऐसे करेंगे sine टेन नाइन्टी में कुछ ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट ही करना पड़ेगा, वहाँ पे जो हमारी वैल्यू है वो जो है ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज में हमें वो जो है वैल्यू नहीं मिलती है, इसलिए हम इसको बनाते हैं tan of A plus B formula. तो tan of A plus B आ जाएगा forty five plus thirty that is seventy five. Hence we can write it as tan of A plus B which is equal to tan of A tan B upon 1 minus tan A tan of B. Here uh, A, A is equal to 45 degree and B is equal to uh, 30 degree. Hence we can write it as tan of A, A is 45 degree, tan of B, B is 30 degree upon 1 minus tan of A that is 45 degree and tan of B that is 30 degree. Hence we know uh, that uh, from trigonometrical ratios table tan of 45 degree is equal to 1 and tan of 30 degree is equal to 1 by root 3 upon 1 minus tan of 45 is uh, 1 and tan of 30 is 1 by root 3. तो ये कैलकुलेशन करने के बाद हमारे पास जो आता है ये, इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें या कॉमन ले लो तो root three upon root three plus one upon ये रूट थ्री आता है और उसके बाद नीचे यहाँ पे भी क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाता है रूट थ्री माइनस वन। यहाँ पे थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा क्या, root of three plus one upon root of three minus one. ठीक है, इस तरह से अब अगर हमने यहाँ से कॉट की वैल्यू निकालनी होगी तो हम क्या करेंगे, ये आंसर यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्योंकि कॉट जो है इसका रेसिप्रोकल है तो root three minus one upon इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। इस तरह से अगर हमने यहाँ पे निकालनी होगी sine कॉस, ये sine का reciprocal cosec, cosec forty five fifteen degree, तो यहाँ पे भी इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद हमारा जो है स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन क्या होता है। स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन क्या है कि अगर हमारा if theta is very small, अगर जो हमारा एंगल होगा वो बहुत छोटा होगा, मतलब फाइव डिग्री से छोटा होगा, तब हम तब हमारी जो sine थीटा है उसकी वैल्यू जो है कितनी हो, होती है थीटा के बराबर, और कास थीटा जो है nearly equal to theta, tan theta की जो है थीटा के बराबर। हम इसको लिख सकते हैं R sine theta is nearly equal to theta, cos theta is nearly equal to one and tan of theta is nearly equal to theta. ये आपने याद रखना है, कॉस थीटा की वन है और sine और टेन की थीटा अप्रॉक्सीमेट वैल्यू। अगर हमारा जो है एंगल जो है बहुत छोटा, थीटा जो है वेरी स्मॉल होगा।
Here theta must be in radian, और हमारा जो थीटा होगा वो हमेशा किसमें होगा, रेडियन, रेडियन में होगा। इसके ऊपर हम क्वेश्चंस करते हैं। Find the approximate value of sine of 1 degree, tan of 2 degree और cos of 1 degree. We know that sine of 1 degree that is equal to, जब हम इसको रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो तब हम क्या करते हैं, हम जो है पाई बाई वन एटी से इसको मल्टीप्लाई करते हैं, जो हमारे पास एंगल दिया होता है उसको मल्टीप्लाई करते हैं। हमने किया मल्टीप्लाई इसको, ये आ गया हमारे पास sine pi by one eighty degree that is nearly equal to pi by one eighty, ये वन के बराबर ये आ जाएगा, हैं तो हाँ वन के बराबर आ जाएगा। अगर हम इसको फिर से एंगल में कन्वर्ट करेंगे तो pi by one eighty radian that is equal to one degree, ठीक है। टेन ऑफ टू डिग्री, तो इसी तरह से इसको भी हम रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो यह आ जाएगा पाई बाई नाइन्टी, और कॉस ऑफ वन डिग्री वो नियरली इक्वल टू वन के बराबर आ जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट है हमारे पास range, range of trigonometrical functions हैं, जो हमारे sine theta है, we know that sine theta की वैल्यू हमारे पास होती है परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेन्यूज, जहाँ पे हमारा हाइपोटेन्यूज जो है या तो ग्रेटर होगा या, या ग्रेटर होगा या उसके बराबर होगा, परपेंडिकुलर के बराबर होगा। और इसकी रेंज क्या है, सो माइनस वन से लेकर प्लस वन तक, ठीक है। और कॉस ऑफ थीटा जो है बेस अपान हाइपोटेन्यूज, तो जहाँ पे हाइपोटेन्यूज हमारा जो है या बड़ा होगा या इसके बेस के बराबर होगा, और इसकी रेंज जो है माइनस वन से लेकर प्लस वन तक इसकी भी रेंज है। और टेन थीटा अगर हम देखेंगे परपेंडिकुलर अपान बेस के बराबर होता है और इसकी रेंज होती है माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो है हमारा टॉपिक जो है ख़त्म होता है, कौन सा, ट्रिग्नोमेट्रिकल, जो, जो भी हमारा जो मैथ, मैथमेटिक्स trigonometry से जो लगने वाला था physics के अंदर, वो हमने जो है कंप्लीट किया हुआ है। आपने अब क्या करना है, इसके बेस पे जो जितनी भी एक्सरसाइज है वो करने की कोशिश करनी है, और ये, ये कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपने ये जो फॉर्मूले फार्मूलाज हैं इनको अच्छे से लर्न करना है, ठीक है। तो अगर वीडियो जो है पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और thanks, wish you all the best.